Good morning dear student chapter four animal kingdom हम स्टडी कर रहे हैं। फ़र्स्ट पार्ट में हमने बेसिस ऑफ़ क्लासिफिकेशन के अंतर्गत according to habitat according to levels of organisation और अकॉर्डिंग टू सिमेट्री के अकॉर्डिंग हमने क्लासिफाई क्लासीफाई किया था ऑर्गेनिज्म को। इसी को कंटिन्यू रखते हुए next is germinal layer according to germinal layer if we want to classify organism there are two types diploblastic and triploblastic. Diploblastic organisms are cells arranged in two embryonic layers that is external ectoderm and internal endoderm. इनकी जो जर्मिनल लेयर होती है वो टू टाइप्स की लेयर्स से मिलकर के इंटरनल एक्सटर्नल एक्टोडर्म और इंटरनल एंडोडर्म से मिलकर बनी होती है। इसके एग्जाम्पल पोरीफेरा से सिलेंट्रेट्स तक के एनिमल्स आते हैं। Triploblastic three layer present in developing embryo that is ectoderm mesoderm and endoderm. एक प्लेटीहेलमिन्थीस से कॉर्डेट्स तक के जितने भी एनिमल्स हैं, उनकी जो जर्मिनल लेयर होती है वो थ्री लेयर्स से मिलकर बनी होती है ectoderm mesoderm and endoderm. Next basis of classification is coelom body cavity which which is lined by mesoderm. Coelom क्या है? एक बॉडी कैविटी है जो एनिमल्स की बॉडी में पाई जाती है और एक किससे लाइंड होती है? मेसोडर्म की लेयर्स। सबसे पहले आते हैं सीलोमेट्स, जिनमें ट्रू सीलोम्स पाई जाती है, हैव सीलोम। इसके एग्जांपल हैं एनिलिड्स, मोलस्क और कॉर्डेट्स, जिनमें क्या पाई जाती है? ट्रू सीलोम पाई जाती है। Second is pseudocoelom, no true coelom as mesoderm is present scattered pouch uh, scattered pouches between ectoderm and endoderm. इनमें क्या होता है कि जो सीलोम है वो सेक्रेटेड स्क्रेटेड पाउच के रूप में पाई जाती है। थोड़ा सीलोम के बारे में अगर मैं आपको बता दूँ, सीलोम क्या होती है, अगर ये कोई सेल है, सॉरी, अगर ये कोई ऑर्गेनिज्म है, उसकी बॉडी में टू टाइप्स की लेयर्स पाई जाती हैं। जो एक्सटर्नल होती है वो एक्टोडर्म और जो इंटरनल होती है वो होती है एंडोडर्म। ठीक है, टू टाइप्स की लेयर पाई जाती हैं। जर्मिनल लेयर्स के अकॉर्डिंग भी अभी हमने बात की थी। तो इन दोनों के बीच में क्या पाई जाती है? मीजोडर्म की लेयर पाई जाती है। जो ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स होते हैं उनमें जो ये मिडिल लेयर होती है वो काय की होती है? वो मीजोडर्म की होती है। अगर हम सीलोम की बात करें तो सीलोमेट एनिमल्स में क्या होता है कि जो मीजोडर्म होती है ये टू पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है, अंदर की ओर और बाहर की ओर। बाहर जो एक्सटर्नल एक्टोडर्म है तो यहाँ पर एक बॉडी कैविटी बन जाती है इन दोनों के बीच में। ये इंटरनल और ये एक्सटर्नल मीजोडर्म के बीच में क्या बन जाती है, लेयर बन जाती है। तो ये एनिमल्स क्या कहलाते हैं, ट्रू सिलोमेट्स, क्योंकि ये पूरी बॉडी कैविटी क्या होती है, पूरी होल बॉडी में होती है, ठीक है। दूसरे जो एनिमल्स आते हैं उसमें क्या होता है कि एक्टोडर्म और मीजोड एंडोडर्म के बीच में जो मीजोडर्म की लेयर है वो पाउचेस में डिवाइडेड हो जाती है, ऐसे स्मॉल स्मॉल पाउचेस बना देती है बीच बीच में, और यही क्या होती है, उसकी कैविटी होती है, बॉडी कैविटी। तो इनमें ट्रू सिलोम नहीं पाई जाती है, इसलिए इन्हें स्यूडोसिलोमेट्स बोला जाता है। Third one is acoelomates, body cavity is absent, और इनमें क्या होता है, एसिलोमेट्स में बॉडी कैविटी नहीं पाई जाती है। इसके एग्जाम्पल प्लेटे हेलमिन्थीज है। Next basis is segmentation. Segmentation का मतलब होता है कि बॉडी डिवाइड हो रही है या नहीं हो रही है, हम उसके डिफरेंट बॉडी पार्ट्स को अलग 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 देख पा रहे हैं या नहीं देख पा रहे हैं। तो सबसे पहले आता है ट्रू मेटामेरिज्म, जिनमें बॉडी पार्ट को हम डिवाइड कर सकते हैं, उसके अलग अलग बॉडी पार्ट्स को हम अलग अलग आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ये पाया जाता है found in annelids, arthropod and chordates. ये किसमें पाया जाता है, एनिलिड्स, आर्थ्रोपोड एंड कॉर्डेट्स में। Segmentation is external as well as internal in annelids. Annelids में क्या होता है, उसके बाहरी और आंतरिक शरीर दोनों को हम डिवाइड कर सकते हैं। Segmentation is internal in chordates. और कॉर्डेट्स की अगर हम बात करें तो उसमें केवल इंटरनल क्या पाया जाता है, सेगमेंटेशन पाया जाता है। हम उसको बाहर से अलग अलग पार्ट में डिवाइड नहीं कर सकते, लेकिन इंटरनली उसके जो पार्ट होते हैं, सेप, सेप्टा होते हैं, वो हमें क्लियरली दिखाई देते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो ऑर्थोपोड्स हैं वो केवल क्या होता है, एक्सटर्नल एक्सटर्नली डिवाइडेड होती है, उनकी बॉडी हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन में सेपरेट होती है। स्यूडो मेटामेरिज्म में found in tape worm, tape worm में पाई जाती है। स्यूडो मेटामेरिज्म में क्या होता है कि एम्ब्रियोनिक स्टेज से ही बॉडी डिवाइडेड नहीं होती, बल्कि जब अडल्ट होता है ऑर्गेनिज्म तब उसकी बॉडी में थोड़ा सा डिफ्रेंसिएशन दिखाई देता है। The proglottids budded off from neck, क्या होता है कि उसके नेक में टैपवर्म के प्रोग्लोटिड्स बडेड दिखाई देते हैं, जो नहीं पाए जाते हैं उसके एम्ब्रियोनिक स्टेज में है। Not embryonic in origin, जो एम्ब्रियोनिक ओरिजिन नहीं होते हैं, केवल अडल्ट होने के बाद ही उसमें थोड़ा सा सेगमेंटेशन दिखाई देता है। Next base of classification is notochord. Notochord के बेसिस पे भी हम क्लासीफाई करते हैं। मेनली दो ही इसके अंदर आते हैं, एक कॉर्डेट्स एंड नॉन कॉर्डेट्स, जिसमें it is mesodermally derived. और ये कैसे बनती है, जो मेसोडर्म लेयर होती है उससे बनती है जिनमें उनको कॉर्डेट्स बोला जाता है। Non chordates do not have notochord, और नॉन कॉर्डेट्स के पास कोई भी नोटोकॉर्ड नहीं पाई जाती है। इसके एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो पोरीफेरा टू इकाइनोडर्म्स जो नॉन कॉर्डेट्स होते हैं उनमें नोटोकॉर्ड नहीं पाई जाती है। नोटोकॉर्ड सिर्फ कॉर्डेट्स में पाई जाती है। इसके अलावा भी कुछ जानने वाली बातें हैं, जैसे anus, anterior side, posterior side, ventral side, dorsal side. इनको हम थोड़ा सा डायग्राम की हेल्प से देखेंगे। डायग्राम ज़्यादा खास नहीं है, हंसने की ज़रूरत नहीं है। देखिए ये एक आदमी का स्ट्रक्चर है, तो जो जो इसका माउथ वाला पार्ट है ये इसका एंटीरियर साइड है, और जो एनस वाला पार्ट है ये इसका पोस्टीरियर साइड है। ठीक है, ऐसे अगर ये कोई एनिमल है तो इसके माउथ वाले पार्ट को हम इसका एंटीरियर साइड और इसके जो पीछे का साइड है एनस वाला साइड, वो क्या होगा, इसका पोस्टीरियर साइड होगा। इसके अलावा जो वेंट्रल साइड होता है और डोर्सल साइड होता है, वेंट्रल साइड कहाँ पाया जाता है, बेली वाले साइड में, और डोर्सल साइड जहाँ वर्टिब्रल कॉलम पाया जाता है उस वाले पार्ट को क्या बोला जाता है, डोर्सल साइड बोला जाता है। तो अगर हम ह्यूमंस की बात करें तो इसके स्टमक वाले पोर्शन को या फिर इसके क्या लंग्स वाले साइड को जहाँ पर रिब केज पाई जाती है, तो ये इसका वेंट्रल साइड हो गया, और इसके पीछे पीठ वाला साइड क्या हो गया, इसका डोर्सल साइड पर हो गया, क्योंकि वर्टिब्रल कॉलम कहाँ पाया जाता है, हमारे पीछे बैक साइड में। और अगर हम बात करें एनिमल्स के केस में, तो एनिमल्स के केस में इसका जो डोर्सल साइड होगा वो ऊपर साइड होगा, और इसका वेंट्रल साइड कहाँ होगा, नीचे साइड होगा। अब बात कर लेते हैं फर्स्ट फाइलम पोरीफेरा की, ऑल्सो कॉल्ड स्पॉन्जेस, जिनको कॉमनली स्पॉन्जेस के नाम से जाना जाता है, are usually marine and asymmetrical. ये क्या होते हैं, मेनली मेराइन वाटर में रहने वाले एनिमल्स हैं और इनमें कोई भी सिमेट्री नहीं पाई जाती है। Have cellular level of organisation, body इनकी सेलुलर लेवल से मिलकर की बनी होती है मल्टी सेलुलर बॉडी होती है एंड डिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स। अगर हम इनको आ, इनके जर्मिनल लेयर की बात करें तो दो लेयर्स इनमें पाई जाती हैं। Food generating respiratory exchange and removal of waters occur through the water canal system. इनमें सारी प्रोसेस हैं गैदरिंग की या फिर रेस्पिरेटरी एक्सचेंज की या फिर रिमूवल ऑफ वेस्ट की अगर हम बात करें तो एक कॉमन सिस्टम पाया जाता है कैनाल सिस्टम, उसके द्वारा होता है। डाइजेशन इंटरसेलुलर, डाइजेशन का होता है सेल्स के अंदर होता है और हर एक सेल के अंदर डाइजेशन होता है। ऐसा कोई पर्टिकुलर स्पेस नहीं होता है जहाँ पर डाइजेशन होता है और होल बॉडी को न्यूट्रिशन प्रोवाइड हो, बल्कि हर एक सेल के अंदर न्यूट्रिशन होता है। Ostia, a minute pore on body, एक इसमें पोर पाया जाता है उसका नाम होता है ऑस्टिया। दूसरा होता है स्पॉन्जिकोल बॉडी कैविटी, जो इसके अंदर की बॉडी कैविटी है उसको स्पॉन्जिकोल बोला जाता है। And osculum help in water transport. ये तीन के तीन जो वाटर को ले जाने वाले पोर्स हैं ये आपस में इंटरकनेक्टेड होते हैं। इनके द्वारा वाटर क्या होता है होल बॉडी में पहुँच पाता है। <clears throat> They are lived in lined by choanocytes, collar cells से इनकी बॉडी बनी रहती है। Body wall has skeleton of spicules और स्पॉन्जिन फाइबर्स। जो इनकी स्केलेटन बनी रहती है वो किसकी बनी रहती है, स्पाइक्यूलस की और या फिर स्पॉन्जिन फाइबर की। इसके एग्जाम्पल साइकॉन और यू यूस्पॉन्जिया, ठीक है, ये दोनों इसके एग्जाम्पल हैं। फाइलम फर्स्ट पोरीफेरा यहीं पर कंप्लीट होता है, साथ ही इस चैप्टर का सेकंड पार्ट भी यहीं पर कंप्लीट होता है। इससे आगे हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you.